Dilip Kumar और सायरा बानो की Love Story आज के कपल्स के लिए काफ़ी मोटिवेटिंग है। दोनों ने साबित कर दिया कि अगर प्यार सच्चा हो तो चाहे कितना भी दिक्कतें आएँ, आप अपने प्यार को कभी नहीं खो सकते। दिलीप और सायरा बानो की उम्र में 22 साल का फासला था, लेकिन उनके प्यार के इसी फासले को कभी अपने रिश्ते में नहीं आने दिया। वहीं सायरा बानो हमेशा दिलीप कुमार के साथ उनका सपोर्ट बनकर खड़ी रहीं। उन्होंने साबित किया है कि उनका प्यार दिलीप कुमार के लिए सच्चा था। बता दें कि जब दिलीप कुमार की फिल्म mugl e आज़म साल 1960 में मुंबई के फेमस मराठा मंदिर में रिलीज़ हुई थी, तब 16 साल की सायरा बानो अपने फेवरेट हीरो को देखने वहां गई थी। लेकिन वहां जाकर सायरा का दिल टूट गया था, क्योंकि दिलीप कुमार उस प्रीमियर पर नहीं आए थे। सायरा इस बात से काफ़ी दुखी हो गई थी। हालांकि फिर उन्होंने खुद हिंदी सिनेमा में काम करने का फैसला लिया। फिल्मों में काम करने के बाद एक बार सायरा की मुलाकात दिलीप साहब से हो गई। उस वक्त सायरा अपने नज़र दिलीप साहब से हटा नहीं पा रही थी। अपनी पहली मुलाकात के बारे में बात करते हुए सायरा ने एक इंटरव्यू में बताया था, जब मैं पहली बार उनसे मिली थी तो वह मुझे देखकर मुस्कुराए थे और उन्होंने कहा था कि मैं खूबसूरत हूँ। उनकी बात को सुनकर मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। बस तभी मैंने सोच लिया था कि मुझे अब दिलीप साहब की पत्नी बनना है। बता दें कि शम्मी कपूर के साथ फिल्म जंगली में काम करने के बाद सायरा की राजेंद्र कुमार के साथ डेटिंग की खबरें आने लगी। इसके बाद सायरा की मां नसीम बानू ने दिलीप कुमार से बात की और कहा कि सायरा से इस बारे में बात करो और उन्हें समझाओ। सायरा की मां दोनों की रिलेशन की खबरें के खुश नहीं थी और वे चाहती थी कि दोनों का मिलना बंद हो जाए। बता दें कि सायरा की मां वो पुल थी जिन्होंने इन दोनों के दिलों को जोड़ा है।
सायरा की मां ने दिलीप कुमार को सायरा की शादी के लिए कहा था, लेकिन उम्र के फासले को देखते हुए दिलीप कुमार शादी के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन सायरा तो हर हाल ही में शादी करना चाहती थी। दिलीप कुमार ने सायरा से यह तक कह दिया था कि उन्हें मेरे सफ़ेद बाल नहीं दिख रहे हैं, लेकिन सायरा को इससे फ़र्क नहीं पड़ता। एक बार दिलीप कुमार सायरा बानो के घर गए थे, तब सायरा साड़ी में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। दिलीप उन्हें देखकर फिदा हो गए थे और उन्होंने सायरा को कहा था कि वह काफ़ी प्यारी लग रही हैं। इसके बाद अगले दिन फिर दिलीप कुमार ने उन्हें फ़ोन करके कहा कि खाना बहुत अच्छा बना है। इसके बाद दिलीप कुमार लगातार ही सायरा से मिलने लगे और साथ में डिनर करने लगे। इसके बाद दिलीप कुमार ने सायरा बानो को प्रपोज कर दिया। दिलीप कुमार ने फिर साल 1966 में सायरा से शादी कर ली थी। दोनों की शादी की खबर सुनकर सभी चौंक गए थे। शादी के वक्त सायरा की उम्र थी 22 तो वहीं दिलीप कुमार 44 के थे। इनकी ये Love Story आज के जनरेशन के हर कपल को काफ़ी कुछ सिखाता है। NEXT9NEWS से श्रेया की रिपोर्ट।